Hi everyone, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ jalebi. तो इसके लिए मैं एक कप शुगर ले रही हूँ और हाफ़ कप से भी कम पानी ले रही हूँ। और हमें आँच को मीडियम ही रखना है, बहुत तेज़ नहीं करना है। और बीच में मैं इसे चम्मच से चलाती रहूँगी ताकि शुगर हमारी अच्छे से पिघल जाए। और फ्लेवर के लिए मैं यहाँ एक इलायची डाल रही हूँ। और यहाँ चाशनी में हमें कोई तार नहीं लेना, बस इसे हल्का सा गाढ़ा रखना है। और मैं यहाँ पे थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ। और बस हमें बिल्कुल ऐसी ही चाशनी चाहिए। और अब मैं एक बाउल में एक कप के करीब मैदा ले रही हूँ और उसमें थोड़ा सा घी डालूँगी। और घी डालने के बाद मैं इसमें एक इनो डालूँगी। इनो डालने के बाद इसे अच्छे से हमें मिलाना है। अब चलिए इसे हम फटाफट से मिला लेते हैं। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारी jalebi बढ़िया अच्छी कुरकुरी बने। यहाँ यूरोप में तो jalebi मिलती नहीं, इसलिए मेरा तो जब भी मन करता है मैं फटाफट घर में ही jalebi बना लेती हूँ। और jalebi बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बहुत जल्दी और बहुत आराम से बन जाती हैं फटाफट। अब इधर ये हमारा अच्छे से मिल मिल गया है, तब इसमें मैं थोड़ा पानी डालूँगी। और यहाँ पे हमें एक चीज़ ये ध्यान रखना होगा कि पानी हमें बहुत थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है, ताकि हमारा अगर हमने ज़्यादा पानी डाल दिया एक साथ तो कहीं ये पतला ना हो जाए। तो हमें इसे पतला बिल्कुल नहीं रखना, तो इसके लिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालूँगी और अच्छे से इसको मिक्स करती जाऊँगी ताकि इसमें कोई लम्स ना रहें और ये अच्छे से हमारा मिक्स हो जाए। तो अभी इसमें मुझे थोड़ा से पानी की और ज़रूरत समझ में आ रही है, तो मैं थोड़ा सा पानी और अभी इसमें डालूँगी, फिर उसके बाद ये हमारा रेडी हो जाएगा। अभी मुझे जैसे बहुत गाढ़ा गाढ़ा सा लग रहा है तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी और डालूँगी और पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और अब हमारा ये रेडी हो चुका है। इसके बाद मैं एक पैन लूँगी, उसमें ऑयल डालूँगी। ऑयल डालने के बाद हमें इसे अच्छे से गर्म होने देना है ताकि हमारा अच्छे से ये गर्म हो जाए। अब इधर जो हमने ये बैटर बना के रखा था तो इसे मैं थोड़ा सा और इसी में मिक्स करूँगी और ये हमारा रेडी हो गया है बनाने के लिए। अब मैं यहाँ एक पॉलीथीन ले रही हूँ घर की ही, उसे एक ग्लास में रखूँगी और अपना जो बैटर बना के रखा है उसको डालूँगी। अगर आपके पास हो तो आप पाइपिंग बैग भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास नहीं है तो इसलिए मैं घर की पॉलीथीन ले रही हूँ। आपको जैसे जैसे आसान पड़े आप वैसे बनाइए।
अब मैं इसमें थोड़ा सा कट लगाऊंगी कैंची से। आप संभाल के कट लगाएं, मेरा थोड़ा सा साइड में कट लग गया है। तो अब तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, तो इसमें अब हम जलेबी डालेंगे। देखिए कितना आसान है बनाना, गोल गोल बन रही हमारी जलेबियाँ अच्छे से, जैसे मेहंदी लगाते हैं बस वैसे ही हमें इसमें गोल गोल बनाना है, कोई दिक्कत नहीं, बहुत आसानी से बन जाती है जलेबी। और देखिए जलेबियाँ हमारी कितनी अच्छी फूली फूली सी बन रही हैं। तो इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है ऑयल का अच्छे से गर्म होना। ऑयल अगर हमारा अच्छे से गर्म है तो जलेबी हमारी अच्छी फूली फूली बनेगी, और नहीं तो अगर अच्छे से गर्म नहीं तो जलेबी हमारी नीचे बैठ जाएंगी, फूलेंगी नहीं, फिर वो कुरकुरी बनेंगी नहीं। और यहाँ पे जलेबी हमारी अच्छी बन रही है। अब मैं इन्हें एक प्लेट में बाहर निकाल लेती हूँ। और निकालने के बाद इन्हें हमें रखना नहीं है बाहर, चाशनी में तुरंत डाल देना है ताकि चाशनी इनके अंदर तक पहुँच जाए और ये सूखी सूखी ना लगे। देखिए कितने अच्छे से चाशनी इनके अंदर तक पहुँच गई है। अब मैं जलेबी बाहर निकाल के आपको दिखाती हूँ। देखिए जलेबी हमारी कितनी अच्छी बनी है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ, आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.